नमस्कार मैं हूँ सात्यम शर्मा आप देख रहे हैं दखल लूज का विशेश का एक्रम चर्चाय खास चर्चाय खास में आज हम बात करेंगे NGO की अनुने एजुकेशन वेरफेर सोसाइटी की फाउंडर माही भजनी जी हमारे साथ है सत्यम जी उर्जस्विता को हमने पिछली साल से शुरू किया दोऐ से हमारी संस्था को दससाल पूर हूए थे और हम सभी को हमारे जो जितने भी संसा सदसे हैं, हम सभी ने ये बैठ कर इस बात का निश्चे किया कि कुछ महिलाओं के लिए उनके सम्मान के लिए, उनके मोटिवेशन के लिए कुछ किया जाना चाहिए जैसे कि यदि मैं परसनल तोर पर बात करूँ तो जो मैंने समाज सेवा की है, जिसके लिए समाज के लोगों ने मुझे बहुत सरा है और उसकी वज़ा से, सच कहों तो मेरे अंदर बहुत मोटिवेशन आया, मतलब जब हमें कोई भी सम्मान मिलता है तो उसके बाद हमारी जो है कहना चाहिए कि काम करने के लिए और जोश बढ़ जाता है इतना जो समाज के लोग हमें कहते हैं कि तुम बहुत अच्छा काम करते हो या तुमारा काम बहुत अच्छा है या फिर इस वज़े से सोसाइटी में कहीं ना कहीं कोई चेंज आ रहा है नाम तो बहुत सारे हो सकते थी और इसका मेनिंग क्या है exactly तो मुझे इसा लगा कि सम्मान समारों में उर्जस्विता सबसे खूपसूरत नाम था और हर उर्जस्विता अपने आप में जब मंच पर आएगी एक सम्मान ग्रहन करने के लिए तो उसे इस उर्जस्विता नाम के साथ अपने आप में एक उस समेक शक्ति का संचार उसके श जिन महिलाओं को चुनके लाए हैं, वो सच कहूं तो बिलकुल नगीने हैं, बड़े हम लोग हमारी रिसर्च टीम ने काम किया और ऐसी 20-21 महिलाओं को हम लेकर आए हैं यहां मंच पर, जिनों ने अलग-अलग शेत्र में बहुत महनत करके अपना नाम, एक समाज में अपना एक मुकाम बनाया हैं और एक नाम हासल किया है। है वो हमारी जो महापौन है मालती राय जी वो करेंगी और इसके साथ है विशिष्ट अतिती जो है वो किशन सुरिवाइशी जी है जो की नगरपाली का ध्यक्षा है इसके साथ ही आईचम के प्रिंसिपल आनंद सर और बाल आयो के पूर्व सदस्य विभाइशी जोशी सर है जैसे कि उन्होंने बताया भी माही जी ने कि ये महीलाओं को उर्जा का सोथ मानते हैं मैं उसको थोड़ा और आगे बढ़के बोलूँगा कि जैसे महीला ससक्तिकरन की बात करते हैं हमेशा जो है मैं एमपावरमेंट की बात करते हैं तो मुझे तो लगता है कि वो फोरम पे ये प्रशन अभी उठ रहा था कि महिलाओं पुरुष को क्यों नहीं दिया जा रहा है तो मेरा इसमें मानना ये है कि जैसे कि हम ये मानते हैं कि अगर एक पुरुष को हम सिक्षित करते हैं तो एक व्यक्ति को सिक्षित करते हैं, और जब हम एक महिला को सिक्षित करते हैं, तो एक समुदाय को या पूरे समाज को सिक्षित करते हैं, तो उसी परिप्रेक्ष में, अगर हम उसी संदर में देखें, तो अगर हम एक महिला को अगर अगर अकनॉलेज कर रहे हैं, पुरे स समाज को पूरे समुदाय को सम्मानित कर रहे हैं और इससे जुड़े हुए जो दूसरे लोग हैं वो भी प्रोसाहित हो रहे हैं वो देख रहे हैं उनके लिए एक मागदशन मिल रहा है एक प्रेड़ना के स्त्रोत हैं यह सारे जो जिनको पुरस्कृत किया जा रहा है तो जै भी है नहीं कि बाकी जो जेसे इनको नहीं दिये जा रहे होю अच्छा कारा नहीं कर रहे हैं तो मनलाब वो भी शायद इनसे ज्यादा अच्छा काम करने वाले भी बहुत सारे लोग होंगे जो उनकों कि हम नहीं कितनी कर पाइन लेकिन उद्देश यह है कि हमने किसी को सिंबॉलिक रुप से हमने इनको अवार दे रहे हैं, ताकि दूसरे लोग भी जो है, यह देखेंगे, इनका जो कार है और इनका जो छेतर है, वो उनको भी बैपक परसार परसार मिलेगा, और दूसरे लोग भी प्रेडित होंगे और अच्छा काम करेंगे, और उस चेतर का भी जो है, चेतर में भी काम करेंगे, और महिलाओं के तरह से भी और काम करेंगे, अच्छा काम करेंगे, अपने समाज को जो है, कांट्रिबूट करेंगे, तो मेरा सोचना यह है कि जो, यह लोग जो काम कर रहे हैं, यह, they are on mission giving back, मतलब समाज को वापस दे रहे हैं कुछ है, हम हमेशा लेते रहते हैं, तो हम इनको यह, इसलिए जो है, मैं समझता हूँ, यह लोग काफी महत्वपूर्ण हैं, और दूसरों के लिए, और जो नए लोग आ रहे हैं, नए महिलाए हैं, लड़कियां जो काम कर रहे हैं अपने चेत हम करते हैं सत्य का अनवेशां, तखल नीउस आपके हक्त में, आप देख रहे हैं तखल नीउस